गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel study with Ravi पर। चलिए आज की the Hindu editorial vocabulary से पहला वर्ड लेते हैं। vocabulary की पीडीएफ के लिए आप मुझसे टेलीग्राम ग्रुप पर जुड़ सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप का नाम है study with ravi thakur, तो वहां से आप इसकी vocabulary की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं vocabulary. आज का पहला वर्ड है एमिसिएशन। एमिसिएशन यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है क्षीणता, दुर्बलता या निर्बलता होना, स्पेशली किसी बीमारी के कारण या भुखमरी के कारण क्षीणता, दुर्बलता या निर्बलता होना, उसको बोला जाएगा एमेसिएशन। अगला शब्द है एम्बुश। एम्बुश यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है घात लगाकर या किसी पर आक्रमण करना, हमला करना, घात लगाकर आक्रमण करना किसी पे, उसको बोला जाएगा एम्बुश। अगला शब्द है इम्पेंडिंग। इम्पेंडिंग यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है ऐसी कोई अप्रिय घटना, ऐसी कोई बुरी बात जो घटने वाली हो, उसको बोला जाएगा इम्पेंडिंग। अगला शब्द है एम्ब्लेमेटिक। एम्ब्लेमेटिक यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है किसी का, किसी बात का या किसी स्थिति का चिन्ह स्वरूप होना, प्रतीक होना या घोतक होना, उसको बोला जाएगा एम्ब्लेमेटिक। अगला शब्द है मॉर्बिड। मॉर्बिड यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है अप्रिय या बुरी बातों में रुचि रखने वाला, उसको बोला जाएगा मॉर्बिड। अगला शब्द है अफ्लिक्शन। अफ्लिक्शन यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है ऐसी कोई स्थिति या बात जो दुख पीड़ा देने वाली हो, उसको बोला जाएगा अफ्लिक्शन। अगला शब्द है मेलेवोलेंट। मेलेवोलेंट यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है दूसरों का बुरा चाहने वाला या अनिष्ट चाहने वाला, उसको बोला जाएगा मेलेवोलेंट। अगला शब्द है परपेचुएट। परपेचुएट यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है किसी चीज को स्थायी बनाना या ऐसी कोई स्थिति जो लंबे समय तक बनी रहे, उसको बोला जाएगा परपेचुएट। अगला शब्द है कोअर्सिव। कोअर्सिव यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है लोगों, लोगों से काम करवाने के लिए कठोर, सख्त, बलपूर्वक एवं मजबूत कदम उठाना, उसको बोला जाएगा कोअर्सिव। अगला शब्द है पेट्रीफाइंग। पेट्रीफाइंग यहाँ पे वर्ब की तरह काम कर रहा है। इसका मतलब होता है किसी को डराना धमकाना और अपना काम करवा लेना किसी से डरा धमकाकर, उसको बोला जाएगा पेट्रीफाइंग। अगला शब्द है सबवर्ट। सबवर्ट यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है शासन, जो सरकार होती है, सरकार धर्म या राजनीतिक व्यवस्था को क्षतिग्रस्त या हानि पहुंचाने का प्रयास करना, या हम बोल सकते हैं तख्ता पलट कर देना सरकार का, उसको बोला जाएगा सबवर्ट। अगला शब्द है कंटेनमेंट। कंटेनमेंट यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है किसी स्थिति को काबू में रखना, उसको नियंत्रण में रखना, उसको बोला जाएगा कंटेनमेंट। अगला शब्द है डिसेप्शन। डिसेप्शन यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है किसी को धोखा देना, किसी को चीट करना, उस सेंस में इस वर्ड का यूज होता है डिसेप्शन का। अगला शब्द है ओपेक। ओपेक यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है ऐसी कोई स्थिति जो अस्पष्ट हो, जिसके बारे में पूर्णतः मालूम ना हो, ऐसी कोई स्थिति या ऐसी कोई बात या हम बोल सकते हैं ऐसी कोई वस्तु जो अपारदर्शी हो, जिसके आर पार ना देखा जाए, तो उस सेंस में भी इस वर्ड का यूज होता है ओपेक का। और आज की वोकैबुलरी का अंतिम शब्द है रेफरेंशियल। रेफरेंशियल यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है किसी के प्रति श्रद्धा एवं सम्मान की भावना होना, उसको बोला जाएगा रेफरेंशियल। तो ये आज की वोकैबुलरी का अंतिम शब्द था। डॉक्यूमेंट की पीडीएफ के लिए आप टेलीग्राम ग्रुप पे जुड़ सकते हैं। यदि आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आपने कुछ वीडियो से सीखा हो, इन्फॉर्मेटिव आपको लगा हो, आपने कुछ सीखा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। तो आज की वोकैबुलरी इतनी ही थी। Thank you, thanks for watching.